आइए सीखें कुकिंग वाले phrasal verbs, यानी वो phrasal verbs जो आमतौर पर हमारे Kitchen में रोज बोला जाता है। तो आइए एक एक करके इन सभी के बारे में जानें। आइए सबसे पहले थ्रो आउट के बारे में जानें। थ्रो आउट का मतलब होता है किसी चीज को अनफ्रीज करना। यानी अक्सर आप Kitchen में ये सेंटेंस सुनते होंगे कि अगर कोई सामान फ्रिज में रखा हुआ है तो उसे पकाने से कुछ देर पहले निकाल लो। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो आधे घंटे के लिए चिकन को अनफ्रीज कर दो या चिकन को बाहर रख दो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे thaw out the chicken for thirty minutes. यानी अगर आपको चिकन पकाना है तो फ्रिज से आधे घंटे के लिए चिकन को अनफ्रीज कर दो या चिकन को बाहर रख दो। यहाँ मैं आपको बता दूं कि थ्रो आउट का इस्तेमाल आप दो तरीके से कर सकते हैं। पहला थ्रो आउट समथिंग और दूसरा है थ्रो समथिंग आउट। यानी आप जिस चीज के बारे में बात कर रहे हैं उसे थ्रो आउट के बाद भी लिख सकते हैं और थ्रो आउट के बीच में भी लिख सकते हैं। यानी इस सेंटेंस को आप ऐसे भी बोल सकते हैं, throw the chicken out for thirty minutes. तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपने पहला वर्ड समझा कि कोई भी ऐसा सामान जिसे आप कह रहे हो कि उसे अनफ्रीज कर दो यानी फ्रिज से निकाल दो, तो आप कहेंगे थ्रो समथिंग आउट या थ्रो आउट समथिंग। अगर हम बात चॉप अप समथिंग की करें तो इसका मतलब होता है छोटे-छोटे टुकड़ों में काटना। हालांकि आप चॉप समथिंग अप भी लिख सकते हैं, यानी इसे भी आप दोनों तरीके से लिख सकते हैं। पहला चॉप अप समथिंग और दूसरा चॉप समथिंग अप। रोज हम अपने Kitchen में आलू, प्याज, मिर्चा को छोटे-छोटे हिस्सों में काटते देख सकते हैं। तो कोई भी ऐसा सब्जी जिसे आप छोटे-छोटे टुकड़ों में काटते हैं तो वहां पे आप कहेंगे चॉप अप। यहाँ मैं आपको एक बात बता दूं, इस वर्ड का इस्तेमाल खासकर किसी वेजिटेबल को काटने के लिए किया जाता है, यानी सब्जी काटने के लिए किया जाता है। मान लीजिए अगर आपको कहना हो प्याज को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे चॉप ओनियंस अप। आप ये भी कह सकते हैं चॉप अप ओनियंस, यानी प्याज को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लो। अगर आपको कहना हो टमाटर को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे चॉप टोमेटोज अप। आप ये भी कह सकते हैं चॉप अप टोमेटोज। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपने चॉप अप का मतलब समझा कि किसी चीज को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना। अगर हम बात मिक्स इन समथिंग की करें, किसी एक चीज को दूसरे चीज में मिला देना। हालांकि इस वर्ड को आप ऐसे भी लिख सकते हैं मिक्स समथिंग इन। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो मसाला और नमक को अच्छी तरह मिला दो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे mix in spices and salt properly. आप ये भी कह सकते हैं mix spices and salt in properly, यानी मसाला और नमक को अच्छे तरीके से मिला दो। अगर आपको कहना हो इन चीजों को आपस में मिला दो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे mix these things in properly. आप ये भी कह सकते हैं Mix in these things properly, यानी इन चीजों को आपस में मिला दो। अगर हम बात टर्न डाउन समथिंग की करें, जिसे टर्न समथिंग डाउन भी लिखा जाता है, यानी दोनों तरीके से लिखा जाता है, तो इस वर्ड का मतलब होता है to lower the temperature of the heat, यानी धीमी आंच करना या धीमी आग करना। कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारा खाना हम लोग धीमी आंच पर पकाते हैं या धीमी आग करके पकाते हैं, तो वहीं पर हम कहते हैं टर्न डाउन समथिंग या टर्न समथिंग डाउन। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो आग को धीमा कर दो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे टर्न द हीट डाउन। आप ये भी कह सकते हैं टर्न डाउन द हीट, यानी आग को या गर्मी को कम कर दो या किसी चीज के तापमान को कम कर दो। तो उम्मीद करता हूं कि आपको टर्न डाउन समथिंग या टर्न समथिंग डाउन का मतलब समझ में आया। किसका मतलब होता है किसी चीज को कम करना। अगर हम बात बॉयल ओवर की करें तो बॉयल ओवर का मतलब होता है फ्लो ओवर, यानी उबलकर बर्तन से नीचे गिर जाना। आप अपने Kitchen में जरूर देखे होंगे कि कई बार दूध उबलकर नीचे गिर जाता है या चाय उबलकर बर्तन से नीचे गिर जाता है, तो वहीं पे हम कहते हैं बॉयल ओवर। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो the milk is about to boil over, यानी दूध उबलकर नीचे गिरने वाला ही है। अगर आपको कहना हो चाय उबलकर नीचे गिर गया, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे द टी बॉइल्ड ओवर, यानी चाय उबलकर बर्तन से नीचे गिर गया। अगर हम बात कूल डाउन की करें तो कूल डाउन का मतलब होता है किसी चीज को ठंड करना, लेकिन यहाँ ठंड करने से मतलब बहुत ज्यादा ठंड करने से नहीं है, बल्कि खाने के लायक ठंड करना, यानी किसी खाना को इतना ठंडा करना ताकि वह आराम से खाया जा सके। कई बार जब आप खाना खाने बैठते हैं और आपका खाना गर्म होता है तो आप उसे थोड़ा बहुत ठंडा करते हैं, तो वहीं पर आप कहेंगे कूल डाउन। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो इसे थोड़ा ठंडा कर लो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे कूल इट डाउन। अगर आपको कहना हो सूप को ठंडा होने दो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे let the soup cool down, यानी सूप को थोड़ा ठंडा होने दो। अगर आपको कहना हो इसे ठंड होने के लिए पंखे के नीचे रख दो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे keep it under the fan to cool down, यानी इसे ठंड करने के लिए या ठंड होने के लिए पंखे के नीचे रख दो। तो उम्मीद करता हूं कि आपको कूल डाउन का मतलब समझ में आया कि कूल डाउन का मतलब होता है ठंड करना, यानी जरूरत के हिसाब से ठंड करना। अगर बात वार्म अप समथिंग की करें तो इसका मतलब होता है किसी चीज को गर्म करना, लेकिन यहाँ मैं आपको बता दूं किसी चीज को बहुत ज्यादा गर्म ना करना, जरूरत के हिसाब से गर्म करना, यानी खाने के लायक गर्म करना। जैसे कई बार आपके साथ ऐसा हुआ होगा कि कोई खाने पीने की चीज ठंड हो जाती है तो आप उसे दोबारा हल्का गर्म करते हैं, तो वहीं पर आप कहेंगे वार्म अप समथिंग। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो खाने को दोबारा गर्म कर लो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे वार्म अप योर फूड। अगर आपको कहना हो सूप को दोबारा गर्म कर लो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे warm up your soup again. तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपने इस बात को समझा कि किसी खाने पीने की चीज को गर्म करने के लिए हम कहते हैं वार्म अप समथिंग। अगर हम बात बेक ऑफ की करें तो इस वर्ड का मतलब होता है सेकना, लेकिन इस वर्ड का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हमें कहना हो किसी पकी हुई चीज को सेकना। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो बर्गर को गर्म करके दीजिए, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे please bake off the burger, यानी कृपया बर्गर को ओवन में गर्म करके दीजिए। हो सकता आप सोचें कि अभी किसी खाने पीने वाली चीज को गर्म करने के लिए मैंने बोला वार्म अप समथिंग, और यहाँ मैंने किसी खाने पीने वाली चीज को गर्म करने के लिए बोला बेक ऑफ, तो क्या इन दोनों में कोई फर्क है? तो फ्रेंड्स, मैं आपसे कहूँगा हाँ, वो चीज जो पकाया जाता है उसे हम वार्म अप करते हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीजें जो पकाया नहीं जाता बल्कि सेका जाता है, जैसे रोटी को पकाया नहीं जाता है, रोटी को सेका जाता है, ब्रेड को सेका जाता है, बर्गर को सेका जाता है। इसी तरीके के और भी बहुत सारे पकवान हैं जिसे कुक नहीं किया जाता बल्कि सेका जाता है। तो वो सभी चीजें जो सेका जाता है उसे गर्म करने के लिए हम कहते हैं बेक ऑफ। और जो चीज पकाया जाता है यानी सब्जी पकाया जाता है या अगर और भी कोई चीज जो पकाया जाता है तो उसे गर्म करने के लिए हम कहते हैं वार्म अप। अगर हम बात बोल्ट डाउन की करें तो इस वर्ड का मतलब होता है बहुत जल्दी जल्दी खा लेना, यानी खाना को फटाफट खा लेना। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो वह फटाफट अपना लंच किया और काम के तरफ भागा, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे he bolted down his lunch and rushed back to work, यानी वह फटाफट अपना लंच किया और काम की तरफ भागा या काम के तरफ लौटा। मान लीजिए अगर आपको कहना हो तुम खाना को फटाफट क्यों खाते हो या इतना जल्दी जल्दी क्यों खाते हो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे why do you bolt down your lunch, यानी तुम खाना को इतना जल्दी जल्दी क्यों खाते हो या फटाफट क्यों खाते हो। यहाँ मैंने अपने सेंटेंस में बोला लंच क्योंकि खाने से मेरा मतलब दोपहर का खाना से था। अगर हम बात कट ऑफ की करें तो कट ऑफ का मतलब होता है remove something by cutting it, यानी किसी चीज का कुछ हिस्सा काट कर निकाल देना। जैसे अक्सर आप जब गाजर काटते हैं या भिंडी काटते हैं या इसी तरीके के और कोई सब्जी काटते हैं तो आप उसके ऊपरी हिस्से को काट कर निकाल देते हैं। तो इस तरह का सेंटेंस जहां आपको कहना हो किसी चीज का कोई हिस्सा काट कर निकाल देना, तो वहां पर आप कहेंगे कट ऑफ। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो गाजर का ऊपरी हिस्सा काट के निकाल दो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे cut the tops of the carrots, यानी गाजर का ऊपरी हिस्सा काट कर निकाल दो। अगर आपको कहना हो मैंने पहले ही गाजर का ऊपरी हिस्सा काट कर निकाल दिया है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I have already cut the tops of the carrots, यानी मैंने पहले ही गाजर का ऊपरी हिस्सा काट कर निकाल दिया है या काट कर हटा दिया है। अगर हम बात कट समथिंग आउट की करें तो इस वर्ड का मतलब होता है किसी चीज को काट कर सही शेप देना या सही आकार देना, यानी सही रूप देना। यानी अगर कोई हलवाई मिठाई बनाता है तो उस मिठाई को वो अलग-अलग डिजाइन में काट कर सही शेप देता है ताकि वो मिठाई खूबसूरत लगे। तो कोई ऐसा चीज जिसे हम इसलिए काटते हैं ताकि उसे हम एक अच्छा शेप दे सकें या अच्छा आकार दे सकें, तो वहीं पर हम कहते हैं कट समथिंग आउट। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो केक को काटकर सही आकार दो या सही रूप दो, तो ऐसे सेंटेंस के लिए आप कहेंगे कट द केक आउट. अगर आपको कहना हो मिठाई को काटकर सही लुक दो या सही रूप दो या सही आकार दो, तो ऐसे सेंटेंस के लिए आप कहेंगे कट द पेस्ट्री आउट, यानी मिठाई को काटकर सही शक्ल दो या सही रूप दो या सही आकार दो। अगर हम बात कट अप की करें तो कट अप का मतलब होता है काट लेना। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो समोसे को छोटे-छोटे टुकड़ों में काटो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे cut the pie up into pieces, यानी समोसे को छोटे-छोटे टुकड़ों में काटो। अगर आपको कहना हो आइसक्रीम को तीन हिस्से में काटो या तीन टुकड़ों में काटो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे cut the ice cream up into three pieces, यानी आइसक्रीम को तीन हिस्से में काटो या तीन टुकड़ों में काटो। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आपने सीखा कि कट अप का मतलब होता है किसी चीज को काटना। अगर हम बात ईट आउट की करें तो इस वर्ड का मतलब होता है बाहर खाना, यानी किसी रेस्टोरेंट या होटल में खाना। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो आज हम लोग बाहर खाना खाने जा रहे हैं, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे today we are going to eat out, यानी आज हम लोग घर के बजाय किसी रेस्टोरेंट या होटल में खाना खाने जा रहे हैं। अगर हम बात ईट अप की करें तो ईट अप का मतलब होता है सब खाना या पूरा खाना, और यह भी एक बहुत कॉमन फ्रेज वर्ड है। अक्सर हमारे घरों में ऐसा होता है कि जब बच्चे कोई खाना खाते हैं तो अपने प्लेट में खाना का थोड़ा हिस्सा छोड़ देते हैं, तो अक्सर घर वालों को कहना पड़ता है कि पूरा खाना खाओ या सब खाना खाओ, यानी जो प्लेट में बाकी बचा है उसे खाओ। तो यहीं पर हम ईट अप का इस्तेमाल करते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो सब कुछ खा लो नहीं तो तुम्हें कोई मिठाई नहीं मिलेगा, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे eat up otherwise you will get no dessert. कई बार हमें अपने घर पर यह सेंटेंस सुनने को मिलता है कि प्लेट में लिया सब खाना खा लेना एक अच्छी आदत है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे to eat up is a good habit, यानी प्लेट में लिया सब कुछ खा लेना या सफाई से खा लेना एक अच्छी आदत है। अगर हम बात ईट इन की करें तो वर्ड ईट इन का मतलब होता है घर पर खाना। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो मुझे घर पर खाना खाना बहुत पसंद है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I love to eat in. मान लीजिए अगर आपको कहना हो अगर आप हेल्दी रहना चाहते हैं तो घर का खाना खाएं या घर पर खाना खाएं, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे Eat in if you want to be healthy. तो उम्मीद करता हूँ कि आपने इस बात को समझा कि ईट इन का मतलब होता है घर पर खाना खाना। अगर हम बात पिक एट की करें तो पिक एट का मतलब होता है बहुत मामूली खाना या बहुत थोड़ा खाना। यानी कई बार हमारे साथ ऐसा होता है कि अगर कोई खाना बहुत तीखा है या ऐसा है कि मुझे पसंद नहीं आया तो हम लोग बहुत कम खाते हैं या ना के बराबर खाते हैं, तो वहीं हम कहेंगे पीक एट। मान लीजिए अगर आपको कहना हो खाना बहुत मसालेदार था इसलिए मैंने बहुत कम खाया, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे the dish was very spicy so I picked at my food, यानी खाना बहुत मसालेदार था इसलिए मैंने बहुत थोड़ा खाया या कम खाया। अगर आपको किसी से कहना हो आपने तो बहुत कम खाया है या ना के बराबर खाया है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे you have picked at your food, यानी आपने अपना खाना बहुत कम खाया है या ना के बराबर खाया है। अगर हम बात वाइप अप की करें तो इस वर्ड का मतलब होता है जल्दी से खाना बना देना, यानी कम टाइम में फटाफट खाना बना देना। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो वह सिर्फ 15 मिनट में लंच तैयार कर दी, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे She wiped up the lunch only in 15 minutes, यानी सिर्फ वो 15 मिनट में लंच तैयार कर दी। अगर आपको कहना हो मैं नाश्ता सिर्फ 10 मिनट में तैयार कर सकता हूँ, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I can wipe up the breakfast just in 10 minutes, यानी सिर्फ मैं 10 मिनट में नाश्ता तैयार कर सकता हूँ। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आपने बड़े शानदार तरीके से cooking वाले phrasal verbs को सीखा।